हलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल पियाएसनेस आज मैं आपको वताऊंगी कि आप अपने दांतों की केर कैसे करेंगे देखे आज के बिजी शेडियूल में हम अपने दांतों की केर करना बिलकुल भूल गए ही अब आप कहेंगे कि हम दो रोज ब्रेश करते हैं रोज माउथ प्रेश्णर यूज करते हैं हम क्यों लेकिन उससे फायदा क्या हो रहा है कुछ भी नहीं क्योंकि अगर आप के दानों में कीडे नहीं लगतें कंसमें ब्लीडिंग नहीं ओरी होती आपके दाथों में पारिया नहीं होता और भी बहुत सारी में जनजनाहट नहीं औरुती स्टीश कहती हैं आप क्या करते हैं कि अज के लिए आपकी दातों की मजभूती के लिए जरूरी है आप बहुत मैं आपको इसी तीन चीजे बताती हूं जो कि आपके दातों की रक्शा करेगी और तो किसी भी तरह की कोई भी नुकसान आपके दातों को नहीं तो पहली चीज है चार कॉल पहली चीज है को कि जिसको आप चारकोल बोलते हैं जो की गंदगी को हटाने के लिए पेमस है आज के टाइम में हर एक टूध पेस्ट में चारकोल आरहा है तो आप पेस्ट क्यों यूज करते हैं चारकोल का आप सीबी चारकोल यूज़ कीजिए ना दूसरी चीज फिटकरी आप फिटकरी देखिए मैंने आपको फिटकरी का यूज पंगल इंपेक्शन में बताये था अपनी स्किन केर के लिए बताये था और आज मैं आपको बता रही हूं दातों की केर के लिए आप फिटकरी का यूज कैसे करेंगे तीसरी चीज है नमक तो करेंगे उसके बाद आप फिटकरी लेंगे करीब करीब 10 से 15 ग्राम और उसमें नमक मिला लेंगे और इन तीनों को पीस के कपड़े में से चानके एक box में रख लेंगे और उसी से आप सुभए brush कीजी देखिए अगर आप उंगली से brush करेंगे तो वो बहुत ही जादा अच्छा होगा क्यों अच्छा होगा क्योंकि जब आप brush करते हैं तो आप देखिए आपके जो brush के bristles होते हैं यानि उसके जो ब्रेश के दांते होते हैं उनके बीच में येलो कलर का कुछ जम जाता है अब उसमें इतने सारे किटानू होते हैं कि वो आपके जब आप ब्रेश करते हैं तो आपको दांत साफ करने की जगे आपके दांतों में वो जो गंदगी होती है वो चिपक जाती है, वो किटानों आपके दातों में चले जाते हैं जिसकी वज़े से बहुत ज़्यादा आपके दातों को नुकसान होता है नेक्स चीज मैं आपको बताऊंगी कि जो चार कॉल है उसमें ऐसी प्रॉपाटीज होती है जो कि जादा टाइम तक आपके दातों में गंदगी को जमा रहने ही नहीं देती और जिसकी वज़े से आपके दातों से जो ब्लीडिंग हो रही है जो आपके गम से ब्लीडिंग होती है मसूडों से ब्लीडिंग हो रही है वो बंद हो जाएगी अगर जो ख्योट or you could also tell them also work the ऌर थो चैरां में लगषी है वह खतम को जाएगा और तो और आपके जुदा में जिंजनाहर आती है यानि जो ठंडा अगरम अपके दांतों में लग रहा है यानि अगर आप कि जाए तो आपको सुद्ध होते हैं तो आपको lady in kate पे जो टूथ पेस्ट होते हैं उन पे क्या लिखा होता है हमेशा वार्निंग लिखी होती है कि पाउडर इन तीनों चीजों को मिलाकर जो भी पाउडर बनाएंगे दांतों की केर के लिए उसको आप बच्चों को भी बिल्कुल करा सकते हैं क्योंकि अगर बच्चा इसे खा के जोड़ी लेगा ऊठर ही सकतले तो भी किसी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं होगी क्योंकि चार्कॉल से गंदद गी सारी खतव होती है फिटकरी जो की एंटिवाइटिक है और नमक तो हम यूज करते ही है तो इसमें किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो मेरी सलामानिये आप आज ही पेस्ट बदलिए और एक अफ़ते तक आप करके देखें गेमजन आपको बहुत जादा अच्छे रेजल्ट मिलने वाले हैं मैं अपने घर में खुद यही वाला मंजन यूज करती हूं तो थैंक यू फ्रेंड्स अपने फ्रेंड्स से ये टिप्स शेयर कीजिए ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि उनको जो भी दात की प्रॉब्लम है वो खतम हो जाए अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को दबाईए ताकि मेरे अच्छे टिप्स आपको मिलते रहें